हेलो फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में हम आपसे डिस्कस करेंगे इस डिज़ाइन के बारे में हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं। ये फ्रेंड्स हमारे पास जो डिज़ाइन है, आप जो स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये हमारे पास 40 फीट बाई 62 फीट का ये हमारा डिज़ाइन है, जो कि एक लेटेस्ट एक मॉडर्न ये हमारा डिज़ाइन है। तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे इस डिज़ाइन के बारे में, आपसे डिस्कस करेंगे। साथ में हम आपको बताएंगे इसका पूरा थ्री डी मॉडल के बारे में। ये हमारे पास इसका पूरा थ्री डी में मॉडल रहेगा, इसको हमने कम्प्लीटली थ्री डी में डिज़ाइन किया हुआ है। साथ में हम आपको बताने वाले हैं इसका प्लान के बारे में, मीन्स की थ्री डी प्लान के बारे में है। ये हमारे पास इसका पूरा ही थ्री डी में प्लान रहेगा। और फ्रेंड्स हम आपको बताएंगे इसका मैप के बारे में, मीन्स की नक्शा के बारे में। ये हमारे पास इसका ये नक्शा भी रहेगा। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड बटन क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि हमारी प्रत्येक वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास जो डिज़ाइन है, आप जो डिज़ाइन देख रहे हैं स्क्रीन पे, बहुत ही अच्छा एक लेटेस्ट ये डिज़ाइन है, मॉडर्न ये डिज़ाइन है। तो फ्रेंड ये हमारे पास रहेगा इसका एलिवेशन डिज़ाइन और ये रहेगा हमारे पास इसका पूरा थ्री डी में मॉडल। ये हमारे पास इसका पूरा थ्री डी में मॉडल है, जिसमें आप देखेंगे कि इसका ये जो फ्रंट रहेगा, ये हमारे पास रहेगा इसका 40 फीट का फ्रंट। अंदर प्लॉट की जो गहराई है, इसकी जो टोटल गहराई है वो हमारे पास रहेगी 62 फीट की इसकी गहराई रहेगी। तो हमारे पास ये जो प्लॉट रहेगा हमारे पास 40 फीट बाई 62 फीट का प्लॉट रहेगा। प्लॉट के फ्रंट साइड में ये हमारे पास रोड रहेगा और इसकी जो तीन अदर डायरेक्शन होंगी, तीनों ही डायरेक्शन में ये पूरे तरीके से बंद होगा, पूरे तरीके से क्लोज रहेगा। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास इसका ये एलिवेशन का डिज़ाइन है, जो कि काफ़ी अच्छा ये हमारे पास एलिवेशन का डिज़ाइन है। एलिवेशन फ्रेंड्स आप देखेंगे कि हमने इसको जो डिज़ाइन किया हुआ है काफ़ी लेटेस्ट, काफ़ी मॉडर्न डिज़ाइन किया हुआ है और इसमें हमने पेंट और टाइल दोनों का हमने कॉम्बो करके इसका डिज़ाइन बनाया हुआ है। तो इसमें आप देखेंगे कि हमारे घर की जो एंट्री हो रही है, जो हमारे घर की मेन एंट्री है, वो हमारे पास यहाँ से होगी। ये हमारे घर की मेन एंट्री होगी और हमारे घर की जो सेकंड एंट्री होगी, जो सेकंड डोर रहेगा अपने घर का, वो हमारे पास यहाँ से होगा। ये हमारे घर का सेकंड एंट्रेंस डोर रहेगा। तो ये हमारे पास सेकंड एंट्रेंस डोर होगा। यहाँ से हमारे घर की मेन एंट्री रहेगी, मेन गेट रहेगा। मेन गेट से आगे बढ़ने पर हमें यहाँ पे पार्किंग मिलेगी। ये हमारे पास पार्किंग होगी, जिसमें हम अपनी कोई भी कार, स्कूटर, बाइक वगैरह यहाँ पे बहुत ही आसानी से हम यहाँ पे पार्क करा सकते हैं। तो ये हमारे पास पार्किंग एरिया होगा फ्रेंड्स। ये आप देखेंगे हमारे पास जो फ्रंट है, फ्रंट में हमने यहाँ पर गार्डन डिजाइन किया हुआ है। यहाँ पर हमारे पास गार्डन होगा, जो कि काफ़ी स्पेसियस हमारा गार्डन रहेगा। इसमें हम अपनी कोई भी प्लांट वगैरह यहाँ पे हम अपना लगा सकते हैं। तो ये हमारे पास गार्डन एरिया रहेगा फ्रेंड्स। ये हमारे पास रहेगा इसका बाउंड्री वॉल का डिज़ाइन। ये हमारे पास बाउंड्री वॉल होगा, जो कि ये भी काफ़ी अच्छा, काफ़ी लेटेस्ट हमने इसको डिज़ाइन किया हुआ है। तो ये हमारे पास इसका बाउंड्री वॉल का हमारा डिज़ाइन है।
बाकी आप जो है फ्रेंड्स एलिवेशन देख रहे होंगे, काफ़ी अच्छा ये हमारे पास एलिवेशन है, काफ़ी अच्छा हमने इसको डिजाइन किया हुआ है। तो ये हमारे पास इसका ये एलिवेशन का डिज़ाइन है। ये हमारे पास रहेगा इसका थ्री डी में मॉडल, ये हमारे पास थ्री डी में मॉडल रहेगा। तो हमारे घर की जो फ्रेंड्स एंट्री हो रही है, सेकंड एंट्री, वो हमारे इस डोर से हो रही है। इस डोर से हम अपने घर के अंदर आ रहे हैं। तो इस डोर से आगे बढ़ने पर आप देखेंगे कि हमें यहाँ पर एक काफ़ी बड़े साइज का एक हॉल मिलेगा। ये हमारे पास हॉल होगा और इस हॉल को फ्रेंड्स हम यूज करेंगे एज ए लिविंग हॉल के पर्पज़ से और एज ए डाइनिंग हॉल के पर्पज़ से। इसमें हमारे पास डाइनिंग टेबल का डिजाइन रहेगा। कॉर्नर में हमारे पास सोफ़ा की सिटिंग रहेगी और इस वॉल पे मिलेगा हमें टीवी यूनिट का डिजाइन। तो ये हमारे पास टीवी यूनिट का हमारा डिजाइन रहेगा। ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा अपना ड्राइंग रूम का डिजाइन। ये हमारे पास ड्राइंग रूम होगा। ड्राइंग रूम में आप देखेंगे फ्रंट में काफ़ी बड़े साइज का एक विंडो मिलेगा। तो इस विंडो से हमारा अपने ड्राइंग रूम का बहुत ही अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। ड्राइंग रूम में फ्रेंड्स आप देखेंगे कि हमारे पास जो सोफ़ा की सिटिंग रहेगी वो हमारे पास थ्री सीटर सोफ़ा की टू सिटिंग रहेगी और इस वॉल पे मिलेगा हमें टीवी यूनिट का डिजाइन। ये हमारे पास टीवी यूनिट रहेगा। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास ड्राइंग रूम का हमारा डिजाइन रहेगा। ड्राइंग रूम में हमारा जो डोर रहेगा वो हमारा फ्रंट से भी रहेगा। तो इस डोर से हम अपने ड्राइंग रूम में आ सकते हैं। ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा किचन का डिजाइन। ये हमारे पास किचन होगा, काफ़ी बड़े साइज का हमारा किचन है। मॉड्यूलर हमारा किचन रहेगा। किचन के अंदर सी शेप में किचन का प्लेटफॉर्म होगा। मॉड्यूलर किचन है। किचन में हमें दो विंडो मिलेंगी, दोनों विंडो से किचन का अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास किचन का हमारे पास ये डिजाइन रहेगा। ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा एक स्टोर रूम का डिजाइन। यहाँ पर हमारा स्टोर रूम होगा और ये जो हमारा स्टोर रूम होगा इसको हमने अटैच किया हुआ है बेडरूम के साथ में। यहाँ पर हमारे पास ये बेडरूम है और ये जो फ्रेंड्स हमारा स्टोर रूम है, यदि आप स्टोर रूम का जो डोर है वो डोर आप इधर साइड से देना चाहें तो इधर साइड से भी दे सकते हैं। तो बेसिकली हमें यहाँ पर एक स्टोर रूम मिलेगा जिसको हम यूज करेंगे अपने बेडरूम से। ये हमारा बेडरूम होगा। बेडरूम में हमें यहाँ पर एक विंडो मिलेगा, तो इस विंडो से हमारा अपने बेडरूम का बहुत ही अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। बेडरूम में हमें यहाँ पर एक बेड का डिजाइन मिलेगा। इस वॉल पे मिलेगा हमें ये कवर्ड का डिजाइन और यहाँ पर मिलेगा टीवी यूनिट का डिजाइन। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा बेडरूम का डिजाइन। ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा अपना सेकंड बेडरूम। यहाँ पर हमारा सेकंड बेडरूम होगा। ये जो बेडरूम होगा इस बेडरूम में आप देखेंगे हमें दो विंडो मिलेंगी। दोनों विंडो से हमारा इस बेडरूम का बहुत ही अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। बेडरूम में आप देखेंगे हमारे पास यहाँ पर एक डोर मिलेगा, तो इस डोर से जा सकते हैं हम अपने बैक साइड में। ये हमारे पास बैक साइड का एक यूटिलिटी एरिया होगा। यहाँ पर हम ये जो हमारा एरिया है इस एरिया को हम यूज कर सकते हैं एज ए यूटिलिटी पर्पज से। तो ये फ्रेंड्स हमारा जो बेडरूम है इस बेडरूम में हमने अटैच किया हुआ है एक ड्रेस रूम के साथ में। ये हमारा ड्रेस रूम होगा और यहाँ पर हमें एक टॉयलेट मिलेगा। ये हमारे पास अटैच टॉयलेट होगा। तो ये जो हमारा टॉयलेट होगा इस टॉयलेट में हमने बाथिंग एरिया को और टॉयलेट सीट दोनों को इसमें हमने कंबाइंड ही रखा हुआ है। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास अटैच टॉयलेट रहेगा। यहाँ पर आप देखेंगे हमारे पास कॉमन टॉयलेट रहेगा। ये हमारे पास कॉमन टॉयलेट है और ये जो हमारा टॉयलेट है इस टॉयलेट को फैमिली का कोई भी मेंबर इसे यूज कर सकता है या फिर हमारा कोई भी गेस्ट वगैरह आता है तो गेस्ट वगैरह भी इस टॉयलेट को यूज कर सकता है।
ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा बेडरूम का डिजाइन। यहाँ पर हमारा बेडरूम होगा। ये जो बेडरूम है इस बेडरूम में आप देखेंगे हमारे पास यहाँ पर ये बेड का डिजाइन मिलेगा, इस वॉल पे मिलेगा हमें कवर्ड का डिजाइन और यहाँ पर आप देखेंगे हमें टीवी यूनिट का डिजाइन मिलेगा और ये मिलेगा हमें इसमें विंडो का डिजाइन। तो ये हमारे पास रहेगा अपना बेडरूम, जो कि ये भी काफ़ी बड़े साइज का हमारा बेडरूम रहेगा। ये फ्रेंड्स हमें मिलेगा यहाँ पर ये स्टेयरकेस का डिजाइन। यहाँ से जाएंगे हम अपने फर्स्ट फ्लोर पे, ये हमारे पास स्टेयरकेस का हमारा डिजाइन रहेगा, ये हमारा स्टेयरकेस रहेगा। तो ये फ्रेंड्स हमारा थ्री डी प्लान है जो कि आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा। इसमें हमारे पास तीन बेडरूम है, काफ़ी बड़े साइज का हमारा हॉल है। ये हमारे पास ड्राइंग रूम है। तो ये फ्रेंड्स हमारा जो ड्राइंग रूम है, यदि आप ड्राइंग रूम के लिए as a guest bedroom purpose से बनाना चाहें तो बेडरूम भी आप यहाँ पे बना सकते हैं, क्योंकि हमारे पास जो ये जो हॉल रहेगा, जो हमारे पास लिविंग और डाइनिंग हॉल होगा, इस हॉल को हम एज ए अपना ड्राइंग हॉल के पर्पज़ से भी यूज कर सकते हैं। तो उस केस में फ्रेंड्स हमारा क्या हुआ कि हमारा ये जो रूम होगा, इस रूम को हम अपना गेस्ट बेडरूम बना लेंगे तो हमारे पास फोर बी एच के का हमारा घर बन जाएगा। फोर बी एच के के साथ हमारा काफ़ी अच्छा ये हमारा डिजाइन रहेगा। तो ये हमारा थ्री डी प्लान है फ्रेंड्स, जो कि आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा। और ये रहेगा इसका एलिवेशन डिज़ाइन, जो कि बहुत ही अच्छा इसका ये एलिवेशन का डिज़ाइन है। काफ़ी इसमें हमने टाइल का यूज किया हुआ है, हमारे पास टाइल का इसमें यूज रहेगा और काफ़ी हमने इसमें पेंट का भी यूज किया हुआ है। तो बहुत ही अच्छा ये हमारा लेटेस्ट हमारा डिज़ाइन है। तो अब हम चलते हैं फ्रेंड्स इसके मैप की तरफ। ये हमारे पास मैप रहेगा, आप देखेंगे 40 फीट बाई 62 फीट का हमारे पास ये मैप है। मैप में आप देखेंगे इसके फ्रंट साइड में रोड है, उसकी जो तीन अदर डायरेक्शन है तीनों ही डायरेक्शन में ये पूरे तरीके से क्लोज है, पूरे तरीके से बंद है। तो इसमें आप देखेंगे कि हमारे घर की जो इसमें एंट्री हो रही है वो हमारे पास आप देखेंगे हमने इसमें दो एंट्री दी हुई हैं। एक हमारे पास रहेगी इसमें ट्वेल्व फीट वाइड की एंट्री जो हमारे घर की मेन एंट्री रहेगी। सेकंड रहेगी हमारे पास फोर फीट वाइड की एंट्री जो कि हमारे पास यहाँ पर जनरल एंट्री रहेगी। हमारे घर का जो एंट्रेंस डोर है वो हमारे पास यहाँ से है, इस डोर से हम अपने घर के अंदर आ रहे हैं। और ये हमारे पास जो पार्किंग एरिया है फ्रेंड्स, ये हमारे पास sixteen feet five inch by twenty feet का हमारे पास यहाँ पे पार्किंग एरिया रहेगा। ये हमारे पास काफ़ी बड़े साइज़ का हमें यहाँ पर हॉल मिलेगा। ये हमारे पास हॉल रहेगा जो कि nineteen feet eleven inch by sixteen feet ten inch का हमारे पास यहाँ पर एक हॉल रहेगा, जिसको हम अपना एक लिविंग और डाइनिंग दोनों के पर्पज़ से इसे अपना यूज करेंगे। ये हमारे पास मिलेगा फ्रंट में किचन का डिजाइन जो कि nine feet by fourteen feet का हमारा किचन रहेगा। ये मिलेगा हमें ड्राइंग रूम का डिजाइन जो कि twelve feet by fourteen feet का हमारे पास यहाँ पर ड्राइंग रूम रहेगा। ये हमारे पास मिलेगा गार्डन का डिजाइन जो कि eight feet by six feet का हमारा गार्डन है। यदि आप इस गार्डन के लिए पूरा आज आप पूरा आप आगे तक लेना चाहें तो आप आगे तक यहाँ तक भी आप इसे ले सकते हैं। तो ये हमारे पास गार्डन रहेगा जो कि सिक्स फीट वाइड का हमारे पास यहाँ पे गार्डन रहेगा। ये हमारे पास फ्रेंड्स बेडरूम का डिजाइन रहेगा। यहाँ पर हमारा बेडरूम होगा thirteen feet six inch by eleven feet three inch का हमारे पास ये बेडरूम होगा। ये जो बेडरूम है इसको हमने अटैच किया हुआ है स्टोर रूम के साथ में, जो कि five feet six inch by five feet eight inch का हमारे पास यहाँ पर स्टोर रूम रहेगा। ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा बेडरूम का डिजाइन। यहाँ पर हमारा बेडरूम होगा thirteen feet six inch by twelve feet का हमारे पास यहाँ पर बेडरूम रहेगा। बेडरूम के लिए हमने अटैच किया हुआ है ड्रेस रूम के साथ में, जो कि six feet two inch by five feet का हमारे पास यहाँ पर ड्रेस रूम रहेगा। ये रहेगा हमारा टॉयलेट का डिजाइन जो कि seven feet by five feet का हमारे पास यहाँ पर ये टॉयलेट रहेगा।
ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा अपना कॉमन टॉयलेट का डिजाइन। यहाँ पर हमारा कॉमन टॉयलेट होगा six feet by seven feet six inch का हमारे पास यहाँ पर कॉमन टॉयलेट रहेगा। ये मिलेगा हमें बेडरूम का डिजाइन, जो कि ये हमारे पास thirteen feet six inch by twelve feet three inch का हमारे पास यहाँ पर बेडरूम रहेगा। ये मिलेगा हमें स्टेयरकेस का डिजाइन, जो कि आप देखेंगे nine feet four inch by nine feet six inch का ये हमारे पास स्टेयरकेस का डिजाइन रहेगा। बैक साइड में हमें मिलेगा यहाँ पर फोर फीट वाइड का एक यूटिलिटी एरिया। ये हमारे पास यूटिलिटी एरिया एरिया होगा, जो कि हमारे पास ये बैक साइड में हमारे पास ये फोर फीट वाइड का यूटिलिटी एरिया रहेगा। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास प्लान है जो कि आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। Forty feet by sixty two feet में हमने इसको प्लान किया हुआ है, नक्शा बनाया हुआ है। इसमें हमारे पास ये थ्री बी एच के का हमारा डिज़ाइन है और हमने आपको बताया था तक कि यदि आप इस अपने ड्राइंग रूम के लिए अपना एक एज ए गेस्ट बेडरूम बनाना चाहें तो गेस्ट बेडरूम भी आप इसे बना सकते हैं। तो उस केस में हमारा ये जो नक्शा रहेगा, जो मैप रहेगा, वो हमारे पास इसमें फोर बी एच के का हमारा ये मैप बन जाएगा। तो यही फ्रेंड्स हमारे पास मैप है। तो मैप आपको कैसा लगा फ्रेंड्स नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। और ये इसका एलिवेशन डिज़ाइन है, एलिवेशन डिज़ाइन आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। तो फ्रेंड्स फिलहाल की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपने वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्लान के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। सर में दर्द हो गया।